तो चलिए दोस्तों देखिए, sociology का एग्ज़ाम भी है Semester 2 का ना, तो छः तारीख को एग्ज़ाम है आप लोगों का, और जिनका बाद में वीडियो देखिएगा और किसी भी एग्ज़ाम हो Semester 2 का sociology में समाजशास्त्र जेनरिक इलेक्टिव पेपर में, ठीक है। तो अगर आपका सब्जेक्ट ट्राइब ऑफ झारखंड है जैसा कि इस बार है, ठीक है, तो सभी क्वेश्चन तो नहीं, लेकिन हाँ फोर्टी परसेंट क्वेश्चन आपके यहाँ से टच कर सकते हैं, मतलब चार क्वेश्चन टच कर सकते हैं, ठीक है। और आपको एग्जाम में किसी चार प्रश्न का ही आंसर करना है, तो डेफिनेटली बहुत ज़्यादा हेल्प हो जाएगा आपका आपके एग्जाम में। चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे आपके जो क्वेश्चन आएंगे वो झारखंड की जनजाति से सभी क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। किस टाइप से क्वेश्चन आते हैं चलिए देखते हैं। देखिए आपके एग्जाम में टोटल यहाँ पे आठ क्वेश्चन रहेंगे। जो आठवां क्वेश्चन रहेगा वो कुछ इस टाइप से रहेगा, और यहाँ पे बोला गया किन्हीं दो पे आपको टिप्पणी लिखें। इसमें पहला है बिरसा आंदोलन के ऊपर, ठीक है। यहाँ पे हो सकता है आपको संथाल जो विद्रोह हुआ था, ठीक है, संथाल विद्रोह, उसके बारे में भी आ सकता है। फिर है आपका गोत्र क्या होता है, इसके बारे में बताइए। अगला है युवागिरी क्या होता है। तो दोस्तों युवागिरी मतलब एक तरह से हम लोग बोल सकते हैं उसको क्या, एक तरह से स्कूल, ठीक है, या फिर हम लोग बोल सकते हैं हॉस्टल, ठीक है। आगे देख लेते हैं डी नंबर जनजातीय धर्म के बारे में लिखने का है। आ, फिर है आपका आत्मावाद या जीववाद। तो ये आपके पांच में से किसी दो टॉपिक पे आपको लिखना है। प्रत्येक क्वेश्चन आपका दस दस मार्क्स का है, ये आठवां नंबर, ठीक है। बाकी सभी आपके ट्वेंटी मार्क्स के क्वेश्चन हैं। आगे देख लेते हैं। तो अब शुरू से हम लोग बात कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें हमारा पूछा गया है कि जनजातीय शोषण से मुक्ति हेतु सरकार द्वारा किए गए प्रयत्नों का वर्णन करें। तो दोस्तों जनजातीय लोगों का जो शोषण होता था उसके कारण ही हमारा सी एन टी एक्ट भी बना, एस पी टी एक्ट बना, आपने नाम सुना होगा, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ आठ, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास, ये सभी बने, ठीक है। तो इन सब तो क्यों बनाया गया, शोषण के विरुद्ध के कारण। उसके बाद बहुत सारे नियम कानून भी बनाए गए, ये सब के बताना है, ठीक है। Discuss the effect made by government to get rid to tribe exploitation, ठीक है। एक्सप्लॉयटेशन मतलब होता है शोषण। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। हमारा तीसरा क्वेश्चन है झारखंड के जनजातियों में, एक मिनट, ये तो पहला क्वेश्चन था ना जी, ओ पहला क्वेश्चन ये है, ठीक है, पहला क्वेश्चन नहीं पढ़े थे। जनजातीय निर्धनता के मुख्य कारकों को बताइए।
Discuss the main factors of tribal poverty. तो दोस्तों जनजातीय लोग क्यों पिछड़े हैं, ठीक है, मेन रीजन क्या है, तो ये चीज़ बताना है कि what is the main reason, क्यों जनजातीय लोग अक्सर गरीब पाए जाते हैं। दोस्तों सबसे मेन रीजन है अशिक्षा, ठीक है, उनके पास अशिक्षा है, वे अपना घर छोड़ने नहीं खोजते हैं। और सिंपल सी बात है, कोई भी अशिक्षित आदमी ज़्यादा पैसा नहीं कमाता है, ठीक है। शिक्षित मतलब क्या बोल सकते हैं, माइंड चलाना होगा, और उनके पास उतने रिसोर्सेज भी नहीं हैं और ना ही उतनी टेक्निकल नॉलेज है। तो उन सब के कारण ना तो वे व्यापार करते हैं, केवल कंदमूल करते हैं, सब्जी वगैरह उगाते हैं, जो मैं अपने डे लाइफ में बताता हूँ, ठीक है। मेरे दोस्त भी हैं बहुत सारे ट्राइब, और हम लोग खुद एक ट्राइबल एरिया में रहते हैं, लकड़ी वगैरह बेचते हैं अभी भी, ठीक है, हम लोग के गांव में। तीसरा है झारखंड के जनजातियों में शिक्षा के दुष्परिणाम का वर्णन करें, ठीक है। झारखंड के जनजातियों में शिक्षा के क्या क्या दुष्परिणाम हो रहे हैं, इनके बारे में बताना है। Discuss the evil effect of क्या है जी, illiteracy of tribal of Jharkhand. तो इलिटरेसी मतलब अशिक्षा, यहाँ पे शिक्षा के दुष्परिणाम लिखा है यार, और यहाँ पे इलिटरेसी लिखा है। लिटरेसी मतलब होता है शिक्षा, और इलिटरेसी मतलब होता है आपका अशिक्षा, ठीक है। तो ये वर्ड जो इंग्लिश वाला वर्ड मुझे थोड़ा सा दिख नहीं रहा अच्छा से, आपको भी दिख नहीं रहा होगा क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा देख लीजिएगा, ठीक है। बाकी शिक्षा के तो दुष्परिणाम नहीं होते हैं, ठीक है, अशिक्षा के ही दुष्परिणाम होते हैं। आगे देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, झारखंड के जनजातियों में महिलाओं की जो परिस्थिति है, ठीक है, उसके बारे में बताना है कैसा है। तो सबसे पहले झारखंड के जनजातियों में जो आ, कुछ डाटा आपको जानना है, जैसे कि 2011 में झारखंड की जनगणना में कुल कितना है, तो इनकी पॉपुलेशन जो है 29.61% है, नहीं यार सॉरी 26% एसटी हैं, जिसमें से साक्षरता इसमें जो है बहुत कम है, बहुत कम। सबसे ज़्यादा साक्षर आपका आ, इन लोग तो नहीं है, और रांची ज़िला है जिसमें से वहाँ पर भी ट्राइबल हैं, लेकिन उनमें जो ट्राइबल की काउंट की जाए तो ट्राइबल का साक्षरता नहीं है उतना ज़्यादा, ठीक है। उसके बाद जो संथाल परगना है, विशेष रूप से संथाल परगना आपका जनजातीय लोग हैं। संथाल परगना में छः जिले आते हैं, ठीक है। इन सबको नोट कीजिएगा थोड़ा सा, क्योंकि आपको इसमें डाटा मिल जाता है। संथाल परगना पूरा का पूरा दोस्तों संथालियों के लिए ही बनाया गया एगो प्रमंडल है। झारखंड में पाँच गो प्रमंडल है, जिसमें संथाल परगना एक प्रमंडल है, जिसका मुख्यालय दुमका है। यहाँ के छः जिले, जिसमें जामताड़ा एगो हो गया, एगो दुमका हो गया, ठीक है, एगो गोड्डा हो गया, एगो पाकुड़ हो गया, ठीक, फिर एगो साहेबगंज हो गया, एगो देवघर। इसमें मैक्सिमम दोस्तों ट्राइबल लोग रहते हैं, ठीक है। इनकी अब इनके बारे में आप अच्छे से थोड़ा सा रिसर्च कर लीजिएगा। आगे देख लेते हैं, क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे कौन कौन सी समस्याएं झेलनी पड़ती हैं। जैसे कि उनको कहीं पे बोला जाता है कि यार आ, मैंने देखा है बहुत ज़्यादा लोग कि उनसे मतलब भेदभाव करने लगते हैं कि आप नीचे ट्राइबल हैं, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। इन सब के जो डे लाइफ में होता है आपको खुद झेलना पड़ता है, उन सब चीज़ों के बारे में बताना है। झारखंड आंदोलन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखें। Write a short essay on Jharkhand movement. तो झारखंड मूवमेंट जानते ही हैं, ठीक है, कब शुरू हुआ, किसने शुरू किया, तो इसकी शुरुआत तो आपका बहुत पहले हो जाती है, एक क्रिश्चियन स्टूडेंट यूनियन की ओर से शुरू हुआ था, लेकिन बाद में जब जयपाल सिंह मुंडा आए इसमें, ठीक है, एंटर किए, फिर इससे भी पहले थोड़ा जयपाल सिंह मुंडा से पहले जब क्रिश्चियन क्रिश्चियन क्या यूनियन था मुझे याद नहीं आ रहा है, क्रिश्चियन स्टूडेंट यूनियन के बाद फिर थेबले उरांव आए, किसान सभा हुआ, फिर किसान सभा के बाद फिर झारखंड पार्टी बना, ठीक है, उसके बाद जो है वहाँ से शुरू हो जाता है लड़ाई, ठीक है। तो इस तरह से आपको थोड़ा सा डिटेल में जान लेना है। जेएमएम तो बहुत बाद में आया है, झारखंड मुक्ति मोर्चा बहुत बाद में आया है, विनोद बिहारी महतो का भी इसमें योगदान है, ठीक है। आगे देख लेते हैं, टाना भगत आंदोलन पर निबंध लिखें। Write an essay on Tana Bhagat movement. तो दोस्तों टाना भगत आंदोलन बिरसा मुंडा आंदोलन से प्रेरित था, ठीक है, 1914 के आसपास शुरू हुआ था, इस तरह से बताइएगा। और यह कोई व्यक्ति नहीं बल्कि एक संप्रदाय के द्वारा चलाया गया आंदोलन था, इस तरह से बताइएगा आप लोग डिटेल में। आगे देख लेते हैं यहाँ पे सेवन नंबर क्वेश्चन, झारखंड के उरांव या संथाल जनजातियों के सामाजिक तथा आर्थिक जीवन की चर्चा करें, ठीक है। उनके सामाजिक स्थिति कैसी है, आर्थिक स्थिति कैसी है। आर्थिक स्थिति तो बहुत ख़राब है, सामाजिक स्थिति थोड़ी बहुत अच्छी भी है, ठीक है। और मुख्य रूप से उनमें अशिक्षा का अभाव पाया जाता है, ठीक है। और ये एट नंबर क्वेश्चन। और भी मैंने बहुत सारे क्वेश्चन पेपर अपलोड किए हैं sociology के, आप लोग देख लीजिएगा। और आपके क्वेश्चन डेफिनेटली यहीं से बनेंगे, यहीं से नहीं मतलब कहने का मतलब यही क्वेश्चन नहीं, लेकिन इसी से मिलता जुलता सब क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ कि आपकी वीडियो पसंद आई होगी एंड अपने जितने भी दोस्त हैं उन तक तो आप शेयर कर सकते हैं, बाकी आपकी मर्जी जैसा आपको मन करे। इसका पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सभी क्वेश्चन आप लोग कम से कम पढ़ लीजिएगा, लिखने का तो नहीं लेकिन पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और लिखने का टाइम है तो आपके पास लिख भी सकते हैं। बाय।